Om Shri गणेशाय नमः my dear friends. तो welcome to my channel. I hope friends, सबसे पहले तो आप बहुत अच्छा कर रहे होगे अपनी लाइफ में, बहुत खुश होगे। और अब मैं आज लेके आई हूँ फ्रेंड्स मई की एक कंप्लीट प्रिडिक्शन, जो कि हम देखेंगे कि जिसमें आपकी हेल्थ, आपकी एजुकेशन, आपकी मनी, पर्सनल लाइफ ओवरऑल कैसी रहने वाली है, क्या दिख रहा है। तो हम इन सारी चीज़ों पे एक लाइट डालने की कोशिश करेंगे, एक ओवरऑल रीडिंग करेंगे कि आपके लिए ये मई मंथ कैसा रहेगा। ठीक है, सो बहुत ही इंटरेस्टिंग सी और बहुत बढ़िया वीडियो होने वाला है और I hope कि आप सबके लिए बहुत अच्छा एक प्रेडिक्शंस आए। अच्छा, मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी कि आप लोग अक्सर पूछते हैं, मुझे कमेंट करते हैं, मैम मैं ये कौन सी राशि से देखूँ, क्या है। देखिए, आप किसी भी राशि से देख सकते हैं जो आपको मैच करे। कभी कभी मुझे जेमिनाई बहुत मैच करती है, मेरा ज़ोडिएक साइन कोई और है, लेकिन मेरी जो आ, है वो, तो इसलिए आप अपनी नाम नाम का भी राशि होता है, नाम से जो राशि बन रही है। कोई कभी कभी हमारी फैमिली में कोई हमारा नाम बचपन से रख देते हैं और हमें उसी नाम से बुलाया जाता है, लेकिन मेरी राशि कोई और है कुंडली में, मैं कुंडली की राशि से मैच नहीं कर पाती हूँ। मेरे को मेरी नाम की जो राशि है उसकी रीडिंग्स ज़्यादा मैच करती हैं। सो ये आपको देखना है कि आपके लिए कौन सी आ, मैच करती हैं और उसके अकॉर्डिंग आपको देखना है। ठीक है, तो ये चीज़ करें। दूसरा फ्रेंड्स, आप लोग को नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखना है। देखिए, मैं हमेशा वीडियो पोस्ट करती हूँ, उसके बाद मैं कम्युनिटी टैब से यानी कि एक पूरा का पूरा एक पोस्ट भी जारी करती हूँ हर बार, तो वो पोस्ट पर भी आप लोगों को ध्यान रखना है ताकि आपको पता लगे, क्योंकि कभी कभी मैं बारह की बारह वीडियोस एक दिन में नहीं बना पाती, तो सिक्स आज बनाई, सिक्स कल बनाई। सो उस केस में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, देखना है कि मैम ने डाला है वीडियो, तो नोटिफिकेशन की बेल ऑल पे रखेंगे तभी आपको पता चलेगा, अदरवाइज आपको पता ही नहीं चलेगा कि मेरा वीडियो आया है। ठीक है, सो हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज ये वीडियो और बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। चलिए, so Capricorn my dear friends, आइए देखते हैं मकर राशि कैसा रहेगा आपका मई मंथ पूरा। हर एक सेक्टर में देखेंगे, पर्सनल, प्रोफेशनल, आपके हेल्थ, आपका एजुकेशन, जो कि स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल होगा। सो फ्रेंड्स, देखते हैं क्या आ रहा है आपके लिए। ठीक है, एंड लास्ट में हम आपके लिए डिवाइन गाइडेंस निकालेंगे। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आपकी प्रोफेशनल लाइफ से। प्रोफेशनली कैसा रहेगा Capricorn का मई मंथ, देखते हैं। Two of pentacles, strength and the tower. Hmm देखिए, मुझे प्रोफेशनली ऐसा लग रहा है कि आप किसी ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरे हैं, एक ट्रांसफॉर्मेशन आया है आपकी लाइफ में, बहुत बड़ा बदलाव आपके जॉब करियर में, बिजनेस में, जिसे आप शायद डील करने की कोशिश कर रहे हैं Capricorn. और अभी तक अगर आपके अंदर उन सारी चीज़ों को स्ट्रेंथ नहीं थी हैंडल करने की, या हिम्मत नहीं आ रही थी, या आप बहुत ज़्यादा आपकी हिम्मत ऊपर नीचे हो रही थी, बहुत मतलब मैं कहूँगी कि बहुत तरीके से, बहुत समझदारी से आप इस पूरे सिचुएशन को, इस पूरे काम को हैंडल करते नज़र आ रहे हैं। टू ऑफ पेंटिकल से मुझे दिख रहा है कि आप बहुत ज़्यादा मल्टीटास्किंग कर रहे हैं, ब्लेसिंग्स आ रही हैं आपकी तरफ, आपको डिवाइन ब्लेस करेंगे कि आप किस तरह से चीज़ों को हैंडल करें, किस तरह से इस पूरे चेंज को अपनी लाइफ में उतार पाएँ, आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए। और अगर आप कोई नया कुछ इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, कुछ कुछ मूवमेंट लिया है, कुछ ट्रांसफ़र हुआ है, सो इस पूरी चीज़ को, पूरे एक अनुभव को आप बहुत ब्रेवली हैंडल करते नज़र आ रहे हैं मई मंथ में। ठीक है, ये है आपकी पर्सनल लाइफ। अब हम देख सॉरी प्रोफेशनल लाइफ। अब हम आपकी पर्सनल लाइफ के लिए कार्ड्स निकालते हैं। सो पर्सनल लाइफ के लिए है ten of cups, knight of swords, I am sorry, I think two cards आना चाहते हैं तो I will take two cards. Okay, देखिए ten of cups, knight of swords, the world and six of pentacles. एक चीज़ जो मुझे बहुत क्लियर नज़र आ रही है वो ये Capricorn कि आपकी फैमिली में कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं कुछ टाइम से, आपके घर परिवार में, आपके पार्टनर के साथ, आपके बहुत क्लोज पर्सन के साथ, जहाँ पर चीज़ें इस तरीके से हुई, शायद आप अपने पार्टनर से दूर हो गए, शायद आपकी लाइफ में बहुत उतार चढ़ाव आए, बहुत फ्रस्ट्रेशन थी, बहुत चीज़ें ऐसी हुई जहाँ पर आपको समझ ही नहीं आया कि मेरे साथ हो क्या गया। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अब जो करने वाले हैं in the month of May, आप बहुत दिमाग से, बहुत सोच कर, आप सबको मिलाकर एक साथ करने वाले हैं। क्यों नहीं मुझे, मतलब क्यों मुझे ऐसी बहुत क्लोज, मतलब आप मुझे समझें कि इसमें इतना अच्छा लग रहा है ना ये रीडिंग करते हुए। कैप्रिकॉन्स बहुत टाइम से मैं देख रही थी, बहुत परेशान थे, और सिक्स ऑफ पेंटिकल से मुझे दिख रहा है कि ब्लेसिंग्स आ रही हैं उनके लिए। पेंटिकल्स, सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, जहाँ लोग भी आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आपको आपको बोल रहे हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, तुम कुछ करो, तुम अपनी फैमिली को फिर से ठीक करो, एक करो। अगर आप रिश्ते देख रहे हैं तो उसके अंदर भी आपको कहीं ना कहीं बता रहे हैं कि कैसे करना है। अगर आप किसी ब्रेकअप से गुजर रहे हैं तो उसमें आपको सपोर्ट कर रहे हैं, फैमिली कर रही है, फ्रेंड्स कर रहे हैं, जिसकी लाइफ में जो जो भी जोन चल रहा है।
अल्टीमेटली आपको बहुत ज़्यादा लोगों की तरफ से सपोर्ट मिलता नज़र आ रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। सो, अगर आपको थोड़ा बहुत फ्रस्ट्रेशन हो भी रहा है, सो, आपको उस फ्रस्ट्रेशन को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है और आपको बहुत कूल एंड कामली उन चीज़ों पे काम करना है, ठीक है। सो, ये तो हो गई फ्रेंड्स आपके लिए पर्सनल लाइफ की। अब हम स्टूडेंट्स के लिए देखते हैं क्या है cards. So ten of swords का कार्ड आया है, the lovers and then the hermit. Students, मुझे दिख रहा है कि समवेयर आपकी लाइफ में कोई एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जो रिसेंटली मिस हो गई है, जिस पर मे बी आप या तो बहुत टाइम से काम कर रहे थे या आप बहुत श्योर थे कि ये तो मेरे लिए होगा ही होगा, which you were very much sure, but वो चीज़ें वैसी नहीं हुई। मुझे दिख रहा है कि आप उसके बारे में बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करते नज़र आ रहे हैं, या मतलब आप ये सोच रहे हैं कि ये मिस हो गया, आप पेन में हैं, आप सोच रहे हैं मैं डील कैसे करूं इस पूरी प्रॉब्लम को। देखिए, जो अपॉर्चुनिटी मिस हो गई मिस हो गई, you have to move on. अब उस चीज़ से बाहर निकलिए, उसे अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए, क्योंकि आप जितना ओवर थिंक करेंगे जितना, तो आने वाली अपॉर्चुनिटीज़ भी आपकी मिस हो जाएंगी। So there is no point कि आप इन चीज़ों का स्ट्रेस ले लेकर अपनी ओवरऑल uh, पूरी पूरी की पूरी आने वाली लाइफ को इम्पैक्ट कर दें कि जस्ट because कि मेरा एक एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुआ, या मैं एक एक फॉर्म नहीं भर पाई, या मेरा ये एग्ज़ाम में ये दिक्कत हो गई, या मैंने वो मिस कर दिया। I know things are not easy for you right now, but आपको समवेयर समझना होगा कि आप कैसे डील करेंगे अब इस सिचुएशन से। सो, आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा पेन में नहीं रखना और हैंडल करना है, ठीक है। लास्ट हम हेल्थ के लिए निकालेंगे कैसा रहेगा कैप्रिकॉन्स के लिए हेल्थ, और हम देखेंगे उनके लिए एक हेल्थ कार्ड निकालेंगे। टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है फ्रेंड्स। सो, यहाँ पर जो मुझे हेल्थ प्रॉब्लम नज़र आ रही है, दो प्रॉब्लम्स हो सकती हैं अगर आप इससे रिलेट करते हैं। एक तो हेड की, जो कि आपके सिर में अगर बहुत ज़्यादा दर्द है, माइग्रेन इशू है, कुछ ऐसा है, या आप हाई बी पी के पेशेंट हैं, एंड सेकंड आईज से अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है। सो, इन दोनों चीज़ों में, या फिर अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, ठीक है, तो इन चीज़ों में प्रॉब्लम हो सकती है। सो, आपको इन दोनों चीज़ों का ध्यान रखना है मई में, और अगर हो सके तो अगर ये सीवियर प्रॉब्लम है कोई भी तो आपको स्पेशलिस्ट को मिलना है, ये दिख रहा है। ऑल राइट फ्रेंड्स, सो ये तो हुई आपकी prediction for the month of May. अब हम आपके लिए डिवाइन गाइडेंस निकालेंगे, देखेंगे क्या है divine guidance for Capricorn for the month of May. ठीक है फ्रेंड्स, सो जल्दी से कार्ड्स निकालते हैं, देखते हैं क्या है आपके लिए divine guidance.
All right, देखिए असेंशन का कार्ड है जो कि कह रहा है move into your true self, rise above the darkness, the light is here. अगर आप बहुत ज़्यादा कोई भी नेगेटिव चीज़ जो लाइफ में हो गई है उसी में फंसे रहेंगे तो आप चीज़ें क्लियरली नहीं देख पाएंगे, ठीक है। आपको उन चीज़ों से बाहर निकलना ही होगा, चाहे वो हेल्थ पर्सपेक्टिव से हो, चाहे वो आपके जॉब एंड करियर में प्रॉब्लम है, चाहे वो आपकी एजुकेशन में है। जो भी मैंने अभी आपको सब कार्ड्स निकाल के आपके सेक्टर वाइज बताया, आपको इन चीज़ों पे देखना ही पड़ेगा, आपको इन चीज़ों से ऊपर उठना पड़ेगा। अगर आप उसी में ही फंसे रहेंगे ना, आपको सोल्यूशन नहीं मिलेगा आपकी प्रॉब्लम का Capricorn. Then we have phases and cycles. So divine आपको कह रहा है कि ठीक है, एक फेज खत्म हो गया, दूसरा शुरू हो रहा है। Now accept the reality and move on, आगे बढ़ो। फर्स्ट कार्ड से ही सेकंड कार्ड रिलेटेड है, आगे बढ़ने को कहा जा रहा है। इल्यूजन्स जो आपके भ्रम थे, जो आपको लग रहा था कि ये होगा वो होगा ऐसा होता है, वो अब सब कुछ पता चल गया है, अब सब कुछ क्लियर हो गया है पानी की तरह। Now you have to take action friends, ठीक है। सो, ये है my dear Capricorn and I hope आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आई हो इस रीडिंग के बाद for all the sectors. Reading पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अगली रीडिंग में फ्रेंड्स। Bye for now.